हेलो गाइस, मेरे YouTube channel Arpit Dewangan learning city में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि HDFC loan account में अगर आपने लॉगिन कर लिया है तो उसके बाद आप वहां से Income tax certificate या आपके ट्रांजैक्शन स्टेटमेंट, ट्रांजैक्शन डिटेल्स है, आपके जो इनकम इंटरेस्ट मूवमेंट हो रहा है आपका, मतलब आपका साल दर साल अगर फ्लेक्सिबल आपने लोन लिया है इंटरेस्ट रेट पे, तो जो चेंज होता है इंटरेस्ट रेट वो कैसे आप चेक कर सकते हैं। इस वीडियो के माध्यम से आइए पूरी जानकारी देने वाला हूँ आपको मैं। प्लीज़ वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, अंत तक वीडियो पर बने रहिएगा। पहली बार आए हैं चैनल में, पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं फ्रेंड्स, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए फ्रेंड, हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। मैंने क्रोम पे अपना HDFC का जो मेरा आपका अकाउंट है, मैंने इसको ओपन कर लिया है। और अकाउंट ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरह का दिखता है ये आपका। उसके बाद ये हम डैशबोर्ड पे जाते हैं, आपको हम दिखाते हैं। मैंने डैशबोर्ड से मैं आगे चला गया था। ये आपको कुछ इस तरह का दिखेगा, या डैशबोर्ड है। इसमें आपने जो जो लिए अकाउंट लोन लिए हैं उसका आपको डिटेल मिलता है। मान लो हम किसी एक डिटेल पे जाते हैं, किसी एक लोन के डिटेल पे जा रहे हैं, तो ये आपका उसमें आपका क्या इंटरेस्ट ऑफ इंटरेस्ट है, कितना बचा है, कितना का लोन लिया है आपने, ये डिटेल जिन जानकारी दिख रही है। ऊपर आपको यहाँ पे थ्री डॉट थ्री लाइन्स दिख रही है, उसमें आपको यहाँ पर अकाउंट समरी, अकाउंट डिटेल, ये सब आपको डिटेल्स यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। अकाउंट डिटेल में आपको क्या क्या मिल सकता है, transaction details, mode of payment कैसे किया था, डिसबर्समेंट और इंटरेस्ट एंड मूवमेंट, इंटरेस्ट क्या मूव कर रहा है, प्रोविजनल इंटरेस्ट है मतलब आपका इंटरेस्ट क्या है, वो आपका payment, payment related pay online, आप अगर आप जो एम आई है ऑनलाइन पे कर रहे हैं, रिसेंट ऑनलाइन पेमेंट आपने जो किया है वो हो गया, पे के फीस हो गया। और रिक्वेस्ट, रिक्वेस्ट में आते हैं। रिक्वेस्ट में आने के बाद अकाउंट स्टेटमेंट, आपको अकाउंट का स्टेटमेंट पूरा मिल जाएगा कि आपने किया है, कितना ई एम आई डिडक्ट पटाया है, आपका अभी क्या अमाउंट है, प्रिंसिपल क्या है, ये आपको पूरी जानकारी इसमें मिल जाएगी। और आपको पूरा मतलब आपका जब जब ई एम आई हुआ है और उससे रिलेटेड आपको यहाँ पे पूरी जानकारी मिल जाएगी। अकाउंट स्टेटमेंट में हम क्लिक करके देख सकते हैं। इसमें आप चाहेंगे तो जैसे आप व्यू कर सकते हैं और, और ईमेल लेना चाहें अपने email ID, registered email ID में, तो ईमेल ईमेल में भी ले सकते हैं। करंट फाइनेंशियल ईयर यहाँ पे शो करता है, उसके बाद आपका जो प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर है वो नीचे शो करेगा, तो वहाँ से भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद हम और दूसरी चीज़ देखते हैं, जैसे Income tax certificate आप अगर डाउनलोड करना चाह रहे हैं तो उसमें भी सेम ऐसी है कि जो आपके करंट फाइनेंशियल ईयर के ऊपर शो करता है, बाकी जो प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर्स के स्टेटमेंट्स हैं Income tax के वो आपके नीचे शो करते हैं। यहाँ से भी आप व्यू कर सकते हैं या ईमेल पे आप ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप कर सकते हैं। प्रिंसिपल आउटस्टैंडिंग मतलब आपका प्रिंसिपल आउटस्टैंडिंग आज की डेट में क्या है उसको आप करना चाहते हैं, जानना चाहते हैं कि आपने इतना लोन पटा लिया है लेकिन आपके अकाउंट अभी आपको और कितना प्रिंसिपल आपके अकाउंट में है, लोन अकाउंट में है, ये आप जानना चाहते हैं, तो उसको आप कैसे यहाँ से चेक कर सकते हैं। उसमें आप इसमें कुछ दो चार आप पूछता है कि आप क्यों चेक करना चाह रहे हैं। I would like to know the principal interest on my account number to review my balance. आप बैलेंस चेक करने के लिए आप करना चाह रहे हैं, ये आप कर लीजिए। उसके बाद सबमिट करते हैं तो उसके बाद यहाँ पे आपको principal outstanding on loan amount is this is this, ये आपको बता रहा है एक अप्रैल बाईस के डेट में आपका प्रिंसिपल अमाउंट आउटस्टैंडिंग इतना है। तो फ्रेंड इस तरह से आप, आप आउट प्रिंसिपल अमाउंट भी आप चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मेरा ये था वीडियो।
कि HDFC loan account में लॉगिन होने के बाद हम उसमें Income tax certificate या और भी बहुत सारी चीज़ें हैं उसको हम कैसे चेक कर सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो समझ में पसंद आया होगा। आपको कोई भी डाउट हो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thanks friends for watching video.